हर तरफ उठते शोर से परे आकर वो एक कमरे में घुस गई। गैर महसूस अंदाज में इसने कान पर लगी डिवाइस को हाथ से छूकर चेक किया। लिपस्टिक से रंगे गहरे सुर्ख लबों ने हरकत की। सब ठीक है, कुछ ही देर में महफिल सजेगी, तुम्हारे पास तब तक का वक्त होगा। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। एतराफ़ में देखती वो पूरे कॉन्फिडेंस से चलती हुई बाहर निकल गई। कोपनहेगन पर आज फीकी सरमई शाम उतरी थी। आसमान सरमई बादलों से ढका हुआ था। कभी कभी हल्की हल्की बूंदाबांदी हो जाती थी। ऐसे में जहाँ आबाद इलाके में सब मौसम के तेवर देखते घरों का रुख कर रही थी, वहीं आबादी से कुछ दूर कई एकड़ पर फैला वो वसी और अर्ज़ बंगला सुनहरी रोशनियों से जगमगा रहा था। अंदर झांको तो एक बड़े से हाल को बरकी कमकमों से सजाया गया था। रोशनियों और रंग व बू का एक तूफान उमड़ आया था। चारों ओर तख्त लगाए गए थे, जहां सरबराही नशिस्त पर सफ़ेद कल्फ लगे शलवार कमीज़ में बाबा साहब शराब के घूंट भरते झूम रहे थे। इनके अतराफ में जाकिर और कालिया खड़े थे, जबकि ऐन पीछे लीस अपने अज़ली हुलिये से हटकर मुकम्मल स्याह पैंट शर्ट पर लेदर की जैकेट पहने दीवार से लगकर खड़ा था। इसके हाथों से बैंड्स गायब थे। बड़े हुए बाल अब छोटे हो चुके थे। इसकी स्पाट नज़रें महफिल का जायज़ा ले रही थी। हाल में बैठे हर शरीफ नफ्स के पहलू में नीम अरिया कनीज़ें थीं। सबकी नज़रें इस हुस्न की मलका के इंतज़ार में बेचैन सी बाबा साहब को तक रही थी। बेचैन तो वो खुद भी थे इसके कातिल रूप को देखने के लिए। वो गज़ब ढहाती थी अपनी हरी आंखों से, जिसके चमकीले कांच मुकाबिल को दिल में घुसते महसूस होते थे। आंखें गज़ब ढाती थी तो कातिल मुस्कुराहट जैसे उल्टी छुरी से हलाल करती थी। ऐसे फितना हुस्न से खुदा की पनाह। यकायक हाल की बत्तियां बुझ गई। महज एक तेज़ बत्ती ऐन वस्त में खड़ी इस मलका हुस्न पर पड़ी थी, जो पिंडलियों तक आते सुर्ख भड़कीले घाघरे में सुर्ख रेशमी घूंघट सर पर डाले खड़ी थी। घूंघट से ज़ाहिर होते सुर्ख तराशीदा होंठ और ऊपरे होंठ के हम पर चमकता स्याह तिल हाज़रीन महफिल को घायल किए जा रहा था। साहिबान, कदरदान, मेहरबान, दिल थाम के बैठे, क्योंकि आपके सामने हाजिर है दरबार दिल की अजीम मलका, मलका हुस्न, नूर नज़र, जाने मन, हसीना। एक मनचला नौजवान उठकर बड़ी तरंग में बोला था। सुर्ख कातिल लब हल्की मुस्कुराहट में डले थे। सब दिल थामे हुस्न के इस मुजस्समे पर आंखें गाड़े बैठे थे। महफिल पर खामोशी छाई थी जब इसके लबों ने हरकत की। आते आते ठहर गया होगा, कोई दिल से उतर गया होगा। हवा में हाथ लहराकर पेशानी तक लाती वो एक अदा से झुकी थी।
जिस पर सीटियों की ज़बरदस्त आवाज़ बुलंद हुई। बाबा साहब पुरशौक नज़रों से इसकी एक एक अदा को देखते हिफ्ज़ कर रही थी। जाकिर और कालिया भी यही जाकिर और कालिया का भी यही हाल था, जबकि इनकी पुश्त पर खड़ा वो लब सख्ती से भींचे स्पाट नज़रों से नाक की सीध में देख रहा था। वो गागरा झटकती एक कदम आगे बढ़ी, जिससे इसकी दोदियाँ पिंडलियाँ नुमायाँ हुई। लीस ने खुनहार नज़रों से इसे देखते चेहरा मोड़ लिया। जो अंधेरे में छुप के बैठा है, अपने साए से डर गया होगा। हाथों को उठाकर घूंघट पकड़ती वो एक अदा से नीचे बैठी। इसका लाल घाघरा लहरा कर दायरे की सूरत ज़मीन पर फैल गया था। एक बार फिर से सीटियों की आवाज़ बुलंद हुई। इसने झटके से घूंघट उलट दिया। महफिल पर तूफ़ान बदतमीज़ी मच गया था। नोटों का एक ढेर इस पर गिरने लगा था। वो दोनों हाथों को लहराकर कातिल नैनों के सामने लाती आईब्रो उचका गई। साथ साथ इसके लब गाने के बोल के मुताबिक हरकत कर रहे थे। निचले लब का किनारा दांतों से काटती, वो सर घुमाती, लीस को आँख मारकर उठी। दोनों जवान हाथ में शराब की बोतल पकड़े, इसके साथ आकर नाचने लगे। सरमस्ती से अपने ऊपर गिरते इस लड़के को नज़ाकत से पीछे धकेलती, वो मेहरून घुटनों तक जाते करली बालों को झटकती, दोनों हाथों को बाहम मिलाकर कमर तक लाई, घूमकर दोनों बाजू आँखों के सामने लाती, वो कमर हिलाने लगी। मटकती हुई वो बाबा साहब के पास आई, झुककर इन्हें अदाब कहती खिलखिलाकर वो वापस वस्त में आ गई। मिली जुली खुशबू और तेज़ी से जलती बुझती लाइटों ने अजब समा बाँध दिया था। इस पर हसीना का जानलेवा रक्स महफिल को चार चाँद लगा रहा था। चेहरा कंधे की तरफ़ मोड़कर वो एक अदा से मुस्कुराई। लीज की बस हुई थी। सर तासुरात लिए वो बाहर निकलने लगा, जब हसीना ने लपक कर इसका हाथ थामा था। इसके मुकाबिल आती, इसके सीने पर हाथ रखती, वो हंस कर इसकी आँखों में देखती बोली थी। इसकी आँखों का रंग मज़ीद गहरा हुआ था। सीने पर रखा इसका हाथ झटक कर वो बाहर निकल गया। जाकिर का दिमाग खटका था। इसने आँखें सुकेड़ कर लीस की पुश्त को देखा। झुक कर बाबा साहब से कुछ कहता, वो इसके पीछे जाने लगा। जब हसीना इसे बाजू से थाम कर वस्त में ले आई, इसका ध्यान हटा था लीस की तरफ़ से, जबकि आँखें चमकी थी हसीना की पेशकदमी पर। आज वो जिस कदर आफत लग रही थी, इसका कहर बर्दाश्त करने के लिए वो दिलो जान से तैयार था। तहज्जुद की नमाज़ अदा करके इसने जाय नमाज़ तय करके रखी। सियाह आँखें किसी अज़म से चमक रही थी। गहरी सांस लेकर वो कबट की जानिब आया। अलमारी से दस्ती बैग निकालकर इसने कुछ ज़रूरी चीज़ें रखी। चंद मिनट बाद वो मुकम्मल स्याह लिबास में सोफे पर बैठा नज़र आ रहा था। कान में लगी डिवाइस के ज़रिए वो दूसरी जानिब किसी से राब्ते में था। बात करते हुए इसने पैरों में बूट्स पहने, खालिस फौजियों के लिए लंबे बूट। खड़े होकर इसने एक बार फिर बैग को चेक किया। ओ, कुछ याद आने पर वो चौंका। इसने बॉडी आर्मर तो पहना नहीं था, जो किसी भी बंदूक से निकलने वाली गोली से इसे महफूज रखता। मद्दम आवाज़ में दूसरी जानिब मौजूद शख्स से कुछ कहता वो बैग से बॉडी आर्मर निकालकर सीधा हुआ। सीने से चिपकी स्याह शर्ट को निकालकर इसने आर्मर पहनकर दोबारा शर्ट पहनी। कमरे में होती खड़खड़ पर जनीशा ने ब्लैंकेट आंखों से हटाई। कमरे में जलती लाइट की वजह से इसकी आंखें चुंधिया गई। इब्राहिम, इतनी रात को कहाँ जा रही हैं? वॉल क्लॉक पर नज़र डालकर वो हैरान सी उठ बैठी। इसका दिल अजीब से एहसास से धड़का था। वो पुरसकून चेहरे से इसके सामने आ बैठा। मैं जल्दी आ जाऊंगा, तुम परेशान मत होना, ठीक है? बाहर का दरवाज़ा लॉक कर लेना, कोई भी आए दरवाज़ा मत खोलना। मैं फिर कह रहा हूँ, दरवाज़ा मत खोलना। परेशानी वाली कोई बात नहीं, बस तुम्हारी सेफ्टी के लिए कह रहा हूँ। शायद मुझे रात हो जाए वापस आते। अगर कोई मसला हो गया या बिला फ़र्ज़ तो इस नंबर पर राब्ता करना। इसने एक कार्ड इसकी तरफ बढ़ाया जिसे इसने खामोशी से थाम लिया। इब्राहिम, आप ऐसे क्यों कह रही हैं? मुझे डर लग रहा है। वो पलकें झपकती बोली। अजीब सी घुटन होने लगी थी। दिल, कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है। तुम्हें मुझ पर एतबार है? इसकी आंखों में झांकते वो सवाल कर गया। इसका सर अपने आप ही असबत में हिला था। बहुत ज़्यादा, वो सरगोशी में बोली थी। शहद रंग आंखों में मुकाबिल बैठे इस खूबरू मर्द का अक्स झिलमिलाया था। नरमी से इसे देखता वो उठा, झुककर इसका सर चूमते वो पीछे हटा। जनीशा ने आंखें मूंद कर खोली। जल्दी आइएगा, मैं इंतज़ार करूँगी आपका। सर उठाकर वो धीमी आवाज़ में बोली। लहजा बुझा सा था। इंशाअल्लाह दुआ करना, जिस मकसद के लिए जा रहा हूँ वो पूरा हो जाए। ओके, चलता हूँ, खुदा हाफिज़। दस्ती बैग उठाकर वो एक आखिरी नज़र इस पर डालकर बाहर निकल गया। इसकी हैरियत के लिए वो दिल से दुआ गो हुई। अब नींद क्या खाक आती। वो वज़ू की नीयत से उठ गई। सुनसान सड़क पर चलता वो रात की तारीकी का एक हिस्सा लग रहा था। घर से कुछ दूर वो पैदल आया था। स्टॉप पर आते इसे एक गाड़ी ने पिक कर लिया। बैग पिछली सीट पर डालकर वो पैसेंजर सीट पर बैठ गया तो इसके साथी ने गाड़ी चला दी। गाड़ी की खुली खिड़की से नजर आते आसमान पर नज़र जमाता वो आइंदा का लाइहा अमल तय कर रहा था। हल्की हवा से बाल बार बार उड़कर इसकी पेशानी पर बिखर रहे थे। स्याह आंखें बला की सर्द थी। भींचे लबों को खोलकर गहरी सांस लेता वो सीट से सर टिकाकर आंखें मूंद गया। बिलाखिर वो वक्त आ गया था जिसका इन्हें कब से इंतज़ार था। हाल से निकलकर वो कई तंग सी राहदारियाँ उबूर करके सीढ़ियाँ उतरता फुर्ती से आखिरी मंजिल पर मौजूद बाबा साहब के ऑफिस के सामने रुका। यहाँ के तमाम कैमरे वो पहले ही हटा चुका था। सर घुमाकर पीछे की ओर देखते इसने जेब से चाबी निकाली जो इसने नहायत होशियारी से बाबा साहब की कमीज़ की जेब से निकाली थी। कलाई में पहनी घड़ी पर वक्त देखता वो जल्दी से लॉक खोलकर अंदर घुस गया।
दरवाज़ा इसने ज़रा सा खुला रख दिया, जिससे अंधेरे कमरे में मध्यम सी रोशनी हो गई। गानों की आवाज़ बराबर कानों से टकरा रही थी। सब महफिल में मशगूल इर्द गिर्द का होश बुलाए थे। बस इसी मौके का तो इंतज़ार था। फुर्ती से बड़ी मेज़ के पास आते इसने लैपटॉप ऑन किया, जो पासवर्ड मांग रहा था। वो पूरी तैयारी से आया था। ज़ाहिर है, कोई अपनी इतनी अहम मालूमात और काले करतूतों का रिकॉर्ड खुल्लम खुल्ला तो नहीं छोड़ेगा ना। भला हो हसीना का, जिसने अपने साथ मिलाकर इसने पासवर्ड मालूम कर लिया था। जेब से फ्लैश ड्राइव निकालकर इसने लैपटॉप से लगा दी। चंद कीज दबाकर वो लब सख्ती से भींचे दूर हटकर खड़ा होता डाटा कॉपी होने का इंतज़ार करने लगा। इसने तेज़ नज़रों से दरवाजे की जड़ी से झांका, कोई इस तरफ आ रहा था। ओह शिट! इसने जैकेट हटाकर रिवॉल्वर चेक किया। सर्द नज़रों से दरवाजे को देखता वो फुर्ती से मेज़ तक आया। लैपटॉप की स्क्रीन को फोल्ड करके वो मेज़ के दूसरे पार झुक कर बैठ गया। आने वाले ने दरवाज़ा खुला देखकर अंदर झांका। अरे ये ऑफिस का दरवाज़ा किसने खोला? लगता है जाकिर बंद करना भूल गया। अभी बताता हूँ, बाबा साहब को ज़्यादा ही आराम पसंद हो गया है। तंदही से कहकर इसने दरवाज़ा बाहर से लॉक कर दिया। बारी कदमों की आवाज़ दूर होती गई। लीस झटके से उठा। इसके पास वक्त कम था। फ्लैश ड्राइव निकालकर इसने जेब में डाली। जल्दी से बाकी दराज टिटोल कर इसने कुछ पेपर्स बाहर निकाले। मोबाइल का कैमरा ऑन करके वो धड़ाधड़ तस्वीरें उतारने लगा। इसके असाब बहुत मजबूत थे, वरना इस सूरत हाल से घबरा गया होता। अपना काम मुकम्मल कर कर इसने टॉर्च पूरे ऑफिस में घुमाई। एक जानिब इसे दरवाज़ा नज़र आ गया। ऐसे लोग अपने घरों में ज़रूर फरार का दूसरा रास्ता रखते थे। फाइल्स वापस ड्रॉर में रखकर इसने नॉब घुमाया तो दरवाज़ा आसानी से खुल गया। अगले लम्हे वो एक छोटे से कमरे में था। शुक्र के इसका दरवाज़ा खुला हुआ था। मोबाइल पॉकेट में डालकर वो नॉर्मल चेहरे से बाहर निकला। सहन से निकलकर वो कॉरिडोर में आ गया। अजीब भूल भुलैया सी बनी थी। वहाँ गार्ड्स का पहरा था। आगे जाकर इसलिए वो मोहतात था। लेदर जैकेट की पॉकेट्स में दोनों हाथ डाले वो हमवार कदम उठा रहा था ताकि किसी को शक न हो। इसने सर उठाकर सामने देखा तो वो चलती आ रही थी। लिबास वो पहले ही तब्दील कर चुकी थी। वो दोनों मुकाबिल आकर रुके। हसीना ने आंख से दाईं जानिब इशारा किया, जिस पर वो एक साथ कदम उठाते बाहर की जानिब जाने वाली राहदारी को मुड़ गई। उफ, ये डैश कहाँ से आ गया? छोटू के हमरा एक गार्ड को देखकर वो बेइख्तियार झुंझलाई। अगर वो दोनों भागते तो सेकंड्स में पकड़ लिए जाते। इस सूरत हाल में लीस ने वही किया जो करना चाहिए था।
वो फ़ौरन इसे कमर से थाम कर दीवार से लगाता इस तरह झुका कि दोनों के चेहरे छुप गए। देखने वाले कुछ और ही समझते, लेकिन दर हकीकत वो इसे चंद इंच का फासला रखे हुए था। हसीना सर उठाकर सांस रोके इसके हसार में खड़ी थी। इसकी कुर्बत ने इसकी धड़कनों को मुंतशिर किया था। छोटू एक पल को रुका, फिर इनको देखकर हंसता वहाँ से निकल गया। इसके जाते ही वो सीधा हुआ। दोनों जल्दी से आगे बढ़े। एहतियात से दाएं बाएं देखते वो बंगले की पिछली जानिब जा रही थी। अचानक कालिया की आवाज़ कानों में पड़ी, जो जाकिर से बात करता इसी जानिब आ रहा था। हसीना जानती थी वो इसे ढूंढ रहा होगा, लेकिन इतनी जल्दी पहुंच जाएगा इसने सोचा नहीं था। कुछ सोचकर इसने नीस को देखकर इसका हाथ थामा। दूसरे लम्हे वो मेकअप रूम के अंदर थे। दरवाज़ा बंद करके वो इसकी तरफ पलटी। इसके चेहरे पर घबराहट थी, जबकि लीस का चेहरा सपाट था। ये क्या किया तुमने? अब हम बाहर निकलते ही इनकी नज़रों में आ जाएंगे। हमारे पास वक्त कम है। इसे सर्द नज़रों से देखता वो दांत पीस कर बोला, जिस पर वो गुस्से से तपी। तो क्या भागते? सारे किए किराए पर पानी फिर जाता। रुको, मैं कुछ सोचती हूँ। इसने मेकअप रूम में नज़र दौड़ाई। वो चलती चलती रुकी। इसकी हरी आंखें चमकी थी। एक कितार में लगे बेशुमार ड्रेसेस में से इसने साड़ी निकालकर इसे खोलना शुरू कर दिया। लीस ने इसे यूं देखा जैसे इसका दिमाग ख़राब हो गया हो। देखो प्लीज़, ये पहन लो, इस तरह तुम बआसानी यहाँ से निकल सकते हो। मैं तो किसी तरह इन्हें चकमा देकर बाहर निकल जाऊंगी, लेकिन तुम इनकी नज़रों में हो। वो इल्तिजाइया नज़रों से इसे देखती हुई बोली। अलबत्ता मुस्कुराहट लबों पर उमड़ कर आ रही थी, जिसे वो छुपाने की कोशिश कर रही थी। लीज ने इसे खा जाने वाली नज़रों से देखकर साड़ी झपट कर बांधनी शुरू की। वो मुंह पर हाथ रखे तेज़ चमकीली नज़रों से इसे देख रही थी। जब वो साड़ी बांध चुका तो वो लब दबाती आगे बढ़ी और पल्लू उठाकर इसके सर पर घूंघट डाल दिया। वैसे असल हसीना तो तुम लग रही हो। धीरे से हंसती वो दरवाजे की जानिब बढ़ी। लीस ने खा जाने वाली नज़रों से इसे देखा, जिसे इस सूरत हाल में भी कॉमेडी करने की पड़ी थी। मैं बाहर जाकर इन दोनों का ध्यान बटाती हूँ, मेरे इशारा करने पर तुम निकल जाना, बाकी मैं देख लूँगी। अब के वो संजीदा होती बाहर निकली, जहाँ सामने ही वो दोनों नज़र आ गए। ज़ेरे लब इन्हें बड़े अलकाबात से नवाजती वो जानलेवा मुस्कुराहट से इन्हें देखती इनकी जानिब बढ़ी। इसे अपनी जानिब आता देखकर इन दोनों की तो बाँछें खुल गई। बाई हसीना किधर गायब हो गई थी? हम कब से तुम्हारी राह तक रही हैं। वो मुस्कुराहट से इसे सरता पैर देखकर बोले, वो बाबा साहब ने किसी काम से भेजा था।
मैं कह रही थी कि आज तुम लोगों के साथ मेरा वक्त बिताने को जी चाह रहा है, लेकिन बाबा साहब के होते ऐसा मुमकिन नहीं है। मेरा मतलब है मुझे इन्हीं के साथ रहना पड़ता है ना, तो मैं कह रही थी कि इसने हाथ पुश्त पर ले जाते इशारा किया, जिस पर वो लंबा चौड़ा वजूद साड़ी में छुपा बाहर निकला। जाकिर ने चौंक कर इसे देखा, जो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता दूसरी जानिब जा रहा था। ये कौन है? कभी देखा तो नहीं इसे? वो इसे मशकूक नज़रों से देखता हुआ बोला, जिस पर हसीना ने दांत पीसे। ये जमीला है, मैं जानती हूँ इसे। बाबा साहब अब हर बात तो तुम लोगों को नहीं बताते ना? जाकिर के गाल पर उंगली फेरती वो एक अदा से बोली, जबकि हकीकतन इसका दिल तो कर रहा था कि पूरा नाखून इसके गाल में घुसा देती। वजूद से तो ये जमीला की बजाय जमील लग रहा है। अब के कालिया ने कहकर कहका लगाया, जिस पर वो भी हंस पड़ी। तुम लोग इसे छोड़ो, बाबा साहब की शराब में नींद की गोली मिला दो ताकि समझ के ना। आंख मारकर वो तीखी मुस्कुराहट से इन्हें देखने लगी। इन दोनों की आंखें चमकी। ज़रूर ज़रूर, हम अभी आते हैं। होश के पुजारी आज पहली बार बाबा साहब को धोखा देने जा रहे थे, मगर जानते ना थे कि ये धोखा देना इनको किस कदर महंगा पड़ने वाला था। इनके जाते ही वो पुररफ्तार से भागती पिछली जानिब आई, जहां वो साड़ी उतार कर दूर फेंकता दीवार पर चढ़कर बैठा था, जहां से इन्होंने फरार होना था। वो जल्दी से दीवार के करीब आती उछल कर बैठ गई। यूं लगता था खासी महारत हासिल थी इसे। चमकती नज़रों से एक दूसरे को देखकर हाथ पकड़ते वो बाहर कूद गए। हाथों में हिकलर और कोच जी थ्री राइफल्स पकड़े वो दीवार से कूद कर दबे कदमों कैप्टन की हमराही में अंदर की जानिब बढ़ने लगी। दाखिली दरवाजे पर गार्ड को देखकर दो आर्मी मैन दबे कदमों इतराफ से इन पर झपटे। इन्हें समझने का मौका दिए बगैर इन्होंने क्लोरोफार्म लगे रुमाल को इनके मुंह पर दबा दिया। वो सेकंड में ढीले पड़े थे। इन्हें गैस इन्हें घसीट कर दूसरी जानिब छुपाती वो कैप्टन के इशारे पर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे। बाहर इब्राहिम ने सर घुमाकर दूर खंडर इमारतों में छुपे स्नाइपर्स को देखकर थम्स अप किया। इसके साथ तीन सिपाही थे। इन्होंने बैल्कोनी के रास्ते अंदर घुसना था, जिसका पूरा नक्शा इन्हें हिफज था। किसी के कूदने की आवाज़ पर वो चौंकता दौड़कर आवाज़ के ताकुब में इस जानिब आया। एक लंबे चौड़े शख्स के साथ लड़की को देखकर इसने फ़ौरन दोनों पर गन तान ली। इसके साथ ही अभी इसके साथ आकर खड़े हुए। लीस ने रुककर इसे देखा। आईब्रो उचका कर वो वहीं रुक गया। अलबत्ता हसीना ज़रा घबराई थी। वो गलत समझ रहे थे इन्हें। इससे पहले कि वो इन पर वाज़ेह करती, इब्राहिम की सर्द आवाज़ गूंजी, हैंड्स अप।
लीस नागवारी से इसके हुक्मिया अंदाज को देखता आगे बढ़ा। इस पर हुक्म चलाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ था। रोशनी में आने के बाद दोनों का चेहरा नज़र आया, जिस पर सिर्फ आंखें जाहिर हो रही थी। बाकी चेहरा इन्होंने सियाह रुमाल के पीछे छुपा रखा था। वो ताकतवर वजूद एक दूसरे के मुकाबले हुए थे। दोनों एक से बढ़कर एक, कभी ना हार मानने वाले। लीस ने लात घुमाकर इसके हाथ पर मारी, जिससे वो एक कदम पीछे हटा। इब्राहिम का चेहरा सपाट ही था, कोई तासुर न उभरा। अलबत्ता हाथ की जिल्द ज़रूर फट गई थी। दूसरे लम्हे इसने फुर्ती से लीस पर वार किया, जिस जिससे इसका होंठ फट गया। इब्राहिम के साथी आगे बढ़े, जब इसने हाथ उठाकर इन्हें रोक दिया। उधार रखना लीस की आदत नहीं थी। वो खतरनाक तेवरों से इसकी जानिब बढ़ा था। यूं दोनों में ज़बरदस्त फाइट शुरू हो गई। दोनों तरबियत याफ्ता थे, हर वार से बचाव करते मुकाबिल को ढा देने के दर पर थे। इस दौरान इन्हें चोटें भी आई थी। हसीना लब काटती खड़ी थी। वो जानती थी वो लोग कौन हैं, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकती थी। इन्हें ज़ुबान बंद रखने का हुक्म था। अचानक इब्राहिम रुका। कान में लगी डिवाइस से कर्नल असाम खानजादा की आवाज़ उभरी थी। मेजर, ये हमारे लोग हैं, इन्हें जाने दो, अपने मिशन पर फोकस करो। सख्त लहजे में कहकर राब्ता मुनक्कद कर दिया गया। क्यों लग गया पता, हटो अब। लीस तीखी सर्द आवाज़ में बोलता उठा और हसीना के साथ वहाँ से निकल गया। इब्राहिम ने सर झटका। सर्द आंखों से बाकियों को इशारा करता वो बैलकोनी में लगे पाइप पर मुहारत से चढ़ता बैलकोनी में कूद गया। तारीकी में खड़ी हैवी बाइक इनकी इतला के मुताबिक इन्हें मिल गई। हसीना ने हेलमेट पहनकर बाइक स्टार्ट की। वो जल्दी से पीछे बैठा। चंद मिनटों में वो बहुत दूर निकल आए। यही इन्हें बाइक रोककर उतरना था। अब वो पुरसकून थे, सुरखरू भी। हेलमेट उतार कर इसने चेहरे पर आए मेहरून करली बालों को झटका। हरी कांच सी आंखों की चमक दीदनी थी। जैकेट की जेबों में हाथ डालती वो इसके साथ कदम बढ़ाने लगी। फुटपाथ पर चलते इसने तीखी मुस्कुराहट से गर्दन मोड़कर दूर तारीकी में देखा। वो सब कुछ पीछे छोड़ आई थी। सीटी पर कोई शोख धुन बजाती वो बेनियाजी से चलती जा रही थी। हील की टिक टिक और सीटी की शोख आवाज़ तारीक खामोशी का सीना चीरती जा रही थी। ये थी गज़ल खानजादी, कर्नल असाम खानजादा की इकलौती बेटी। आदत से मजबूर वो इसे तंग करने को इसके मुकाबिल आकर उल्टे कदम उठाने लगी। सीक्रेट एजेंट हाविज़, कंग्रेचुलेशंस, मिशन सक्सेसफुल। सर उठाकर इसके तने चेहरे को देखती वो मुस्कुराहट दबाकर बोली। वो जानती थी किसी भी लम्हे वो फट पड़ेगा, लेकिन इसे तपाने का कोई मौका जो हाथ से जाने दे वो।
गज़ल खानज़ादी नहीं, छोटी लड़की, मेरा दिमाग ख़राब ना करो। अपने से आधी उम्र की इस टिड्डी लड़की को देखता वो सर्द मेहरी से बोला और यही गज़ल का मूड ऑफ हुआ था। आखिर ये शख्स इस age difference को भूल क्यों नहीं जाता? इतना तो हैंडसम था और बला का खड़ूस। देखने पर वो बत्तीस तैंतीस साल का एक नहायत खूबरू मगर सड़ा हुआ मर्द लगता था। इसे तीखी नज़रों से देखती वो बड़बड़ा कर सीधी होती तारकोल की साफ सुथरी सड़क पर चलने लगी। वो बेनियाजी से चलता रहा, जैसे इसे फ़र्क पड़ जाना था। इसकी नाराज़गी से मतलब कुछ भी। हाथ में फ़ाइल पकड़े वो कार से बाहर निकली। वो किसी काम से बाहर निकली थी तो सोचा वापसी पर फ़ाइल बदर को दे दी जाए, जो इसके पास रह गई थी। बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स थे फ़ाइल में। इसने सर उठाकर देखा तो शाम होने लगी थी। मौसम भी सर्द था। महरून लेदर की जैकेट को खुद पर ठीक करती वो अंदर चली आई। वो अपने अज़ली हुलिये में थी। ब्लू जीन्स पर महरून टॉप और जैकेट में लंबे घुंघरियाले बाल लंबी सी फ्रेंच तर्ज की चोटी में बंधे आगे की तरफ डाल रखे थे। ये स्टाइल इस पर खासा जच रहा था। लाउंज में किसी को ना पाकर वो मुलाजमा से पूछती किचन में चली आई, जहाँ अर्शमा खाना बना रही थी। खाना वो खुद बनाती थी, इस मामले में इसे मुलाजमा पर एतबार ना था। अस्सलाम वालेकुम फूफो जान, वो खुश दिली से कहती आगे बढ़ी। अर्शमा ने खुशगवार मुस्कुराहट से इसे देखते गले लगाया। वालेकुम सलाम, कैसी हो अर्शी? खाने में चम्मच हिलाकर वो इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। बिल्कुल फिट। एक्चुअली मैं ये फ़ाइल बदर को देने आई थी, वो घर पर है। स्लैब पर चढ़कर बैठती वो हमवार लहजे में बोली। खाने की खुशबू से भूख अचानक से जाग गई थी, जिसका इजहार इसने बाद में कर भी दिया। अर्शमा ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, वो घर पर नहीं है, लेकिन कुछ देर तक आ जाएगा। तुम आज यहीं ठहर जाओ ना, कितना अरसा हुआ तुम आई नहीं। देखो तो रात भी हो रही है और ईरा भी खुश हो जाएगी। वो प्यार से इसका गाल छू कर बोली तो अर्शिया सोच में पड़ गई। चले ठीक है, मैं मामा को बता दूँ, वरना परेशान होंगी वो, नरमी से कहती। वो फ़ोन निकाल कर नंबर डायल करने लगी। जब काफ़ी देर तक फ़ोन नहीं उठाया गया तो इसने एक वॉइस मैसेज छोड़ दिया। फूफो इतने मज़े की खुशबू आ रही है, मेरी तो भूख जाग गई है। स्लैब से छलांग लगाकर उतरती वो गहरी सांस खींचती बोली, जिस पर अर्शमा ने लब दबाकर इसे देखा। नहीं भाई, तुम्हें तो नहीं मिलेगा ये खाना। इनके पुरशरारत लहजे पर अर्शिया ने नीली आंखें सुकेड़ कर देखा, फिर खिलखिलाकर इनके कंधे पर लाड से सर रखा।
क्यों पुफो जानी, मैं तो ज़रूर खाऊंगी। वो भी मज़े से बोली तो अर्शमा हंस पड़ी। हाँ ज़रूर ज़रूर, तुम ईरा से मिल लो, देखो बदर भी आया या नहीं। आँच हल्की करती वो मसरूफ़ से अंदाज पे बोली तो वो दरवाजे की जानिब बढ़ी। मैं आती हूँ वापस, इनसे मिल के फिर आपकी हेल्प करवाती हूँ, कहकर वो बाहर चली आई। अभी लॉन्च में आई थी जब सीढ़ियों से उतरती ईरा हल्की सी चीख मारती दौड़कर इसके गले से आ लगी। अर्शिया ने भी इसे खुद में पींच लिया। दोनों वही लाउंज में बैठी हाल अहवाल दरियाफ्त करने लगी। अर्शिया के अरिश की बाबत पूछने पर वो एक पल को खामोश हुई। आप ही इन्होंने कुछ नहीं कहा, इनफैक्ट किसी ने एक लफ्ज़ नहीं कहा मुझे। सब बहुत अच्छे हैं, बस मामा की तरफ से उदास थी। बाबा तो मिलने आए थे, लेकिन मामा अभी थोड़ी रूड सी हैं। इसकी नीली आंखों में उदासी सी थी। अर्शिया ने इसे साथ लगाया। मामा हर्ट हैं, अभी कुछ दिन बाद ठीक हो जाएंगी, तुम उदास मत हो। वो इसकी बात पर महज सर हिला गई।